Hello friends, welcome to SYA Academy. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Health Epidemics की। Again non traditional methods of security के अंदर ये आता है और हम यहाँ समझेंगे कि Health Epidemics कितने खतरनाक चीज़ है। मतलब कोविड ने तो हमें रियलाइज़ करा दिया है कि आ, हमारी जनरेशन ने देख ही लिया कि शायद इतना बड़ा प्रॉब्लम वॉर भी नहीं है, टेररिज्म भी नहीं है जितना कोविड बन गया है ना। तो इस ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है Security एंगल से, क्योंकि अमीर इलाज करा देता है, हमारे अमीर भी हैं, देखिए मैं वो मना नहीं कर रहा, लेकिन गरीबों का तो इलाज ही नहीं हुआ है ना। तो ये एक सीरियस इशू रहा हमने जो कोविड में देखा, जो Security कंसर्न्स उठाता है और लोगों ने क्या-क्या बर्दाश्त करा उस टाइम में, ये सब आप, आप सब लोगों ने देखा ही हुआ है, right. Health epidemics such as HIV AIDS, कोई HIV-AIDS की फुल फॉर्म बताएगा कमेंट सेक्शन में, प्लीज़ बताइए। Bird flu, bird flu काफ़ी फैला था। SARS, SARS है severe acute respiratory syndrome, basically respiratory disease है, वायरल डिजीज है। Have rapidly spread across countries through migration, business, tourism, military operations. थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि देखो ये जो वर्ड लिखे हैं कि, अ, ग्लोबलाइजेशन की वजह से ये डिजीजेस स्प्रेड हो रही हैं एक कंट्री से दूसरे कंट्री में। माइग्रेशन, business, इधर उधर घूमने जाते हैं, tourism, लोग घूमने जाते हैं ना, टूरिस्ट जाते हैं, मिलिट्री operations भी होते हैं, उनसे ये डिजीजेस स्प्रेड हो रही हैं। One country's success or failure in limiting the spread of these diseases affect infections in the other countries. बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि जैसे कोविड है वो पूरी दुनिया में अभी ख़त्म हो, चाइना में जैसे अभी केसेस आ रहे हैं बढ़ने के, तो खतरा इसका मतलब इंडिया में भी है, राइट। तो ये समझ लिया गया है कि जो Health Epidemics है, एपिडेमिक, तो एपिडेमिक, एपिडेमिक का मतलब होता है कि दोस्तों एक ही समय में काफ़ी ज़्यादा लोगों को अगर कोई डिजीज़ हो जाए तो उसको एपिडेमिक कहा जाता है, ठीक है। अ, और सिर्फ ये लोगों में नहीं, अगर ये एनिमल्स में भी दोस्तों हो रहा है ना, एपी, एपिडेमिक, अगर एनिमल्स में भी डिजीज़ हो रही है दोस्तों तो भी वो एपिडेमिक कैटेगरी में आती है। मतलब ह्यूमंस और ह्यूमंस भी हो गए, एच एनिमल्स भी हो गए एक ही टाइम में, और काफ़ी ज़्यादा लार्ज नंबर, ऐसे नहीं कि थोड़े से लोगों को हो गए, राइट। और एपिडेमिक जो होता है दोस्तों वो Pandemic में बदल जाता है, जैसे कोविड जो है वो Pandemic है, राइट। तो Pandemic का मतलब ये होता है जो बहुत ज़्यादा कंट्रीज में हो या बहुत ज़्यादा कॉन्टिनेंट्स में हो। तो मतलब एपिडेमिक दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि एपिडेमिक आपके सिर्फ इंडिया में है, पाकिस्तान में है, राइट, या यूएई में है, Pandemic मल्टीपल कंट्रीज में है या पूरी दुनिया में है, तो Covid Pandemic है। आई होप ये वाला पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। तो Epidemics जो है स्प्रेड हो सकते हैं और रोकना ज़रूरी है सब कंट्रीज़ को, अदरवाइज कोई फ़ायदा नहीं। जैसे पोलियो है, सब चिंतित है कि पोलियो जो है वो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इन कंट्रीज़ में ख़त्म हो, जिससे पूरी दुनिया में जाए, right. By 2003, an estimated 4 crore people were infected with HIV/AIDS worldwide, जिनमें से दो बाय तीन, टू थर्ड अफ्रीका में थे और जो बच गए उसके आधे साउथ एशिया में थे। और आपको हम ये ऑलरेडी देख चुके हैं कि ये पुअर कंट्रीज हैं, सदर्न में आते हैं। In North America and other industrialized countries, new drug therapies dramatically lowered the death rate from HIV/AIDS in the late 1990s. और अब तो काफ़ी जगह कहा जा रहा है कि मेडिसिन भी आ गई हैं, मतलब जिससे एड्स पूरा ख़त्म हो जा रहा है। ध्यान दीजिए यहाँ पे वर्ड्स कि नॉर्थ अमेरिका वगैरह में जो एड्स हो रहा है वहाँ पे लोग आराम से जी रहे हैं, आराम से अपनी लाइफ काट रहे हैं, बिकॉज काफ़ी अच्छी मेडिसिन आ गई हैं एड्स की। पर ये मेडिसिन बहुत कॉस्टली हैं, ये मेडिसिन साउथ एशिया और अफ्रीका में पहुँची नहीं है और कम पहुँच रही है। इसमें भारत ने काफ़ी अच्छा रोल प्ले करा है जो एच आई वी की, अ, मेडिसिन प्रोवाइड कर रहा है अफ्रीका के देशों में और एशिया के देशों में, पर अभी भी काफ़ी मेडिसिन काफ़ी लोगों के पहुँच से बाहर है। But these treatments were too expensive to help poor regions like Africa, where it has proved to be a major factor in driving the region backward into the deeper poverty. बहुत बड़ी चिंता का इशू है ये HIV/AIDS दोस्तों, ठीक है, अफ्रीका में, अफ्रीका में इतनी बड़ी चिंता का इशू बाकी देशों में नहीं है, अफ्रीका में तो बहुत ही बड़ा कंसर्न है। अभी देखेंगे कैसे। Other new and poorly understood diseases such as Ebola virus, hantavirus, hepatitis C have emerged. तो ये नई डिजीज आई हैं जिसमें आप कोविड भी डाल सकते हो। While old diseases like tuberculosis, malaria, dengue fever, cholera have mutated into drug resistant forms that are difficult to treat. तो दोस्तों वायरस हो गए या ये जो माइक्रोब्स हो गए ना, ये अपना म्यूटेट करते रहते हैं, मतलब अपना जीन जो होता है ना उसको चेंज करते रहते हैं। डीएनए आरएनए जो होता है ना उसका जो कॉम्बिनेशन करके आपके जीन्स बनते हैं, क्रोमोसोम्स बनते हैं, उनको चेंज करते रहते हैं। तो ये ड्रग रेजिस्टेंट हो जाते हैं, मतलब आपने एक ड्रग बनाई एक तरीके के, एक तरीके के फ्रेमवर्क के लिए आपने एक ड्रग बना दी, अब इन्होंने फ्रेमवर्क बदल लिया, ठीक है, म्यूटेट हो गए, क्योंकि वही है डार्विन की theory, survival of the fittest होता है वर्ल्ड में, तो इंसान भी बदलता रहता है और बाकी ये जानवर, वायरस वगैरह माइक्रोब्स भी बदलते रहते हैं, राइट। तो ड्रग आपने इसके लिए बनाई थी, अब इसके लिए चलती नहीं है, ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। तो ये भी एक चिंता का विषय है कि आपने ट्यूबरक्लोसिस की जो मेडिसिन बनाई अब तो वो ड्रग रेसिस्टेंट हो गए। और भी प्रॉब्लम्स है कि आजकल लोग एंटीबायोटिक्स इतनी ज़्यादा ले रहे हैं कि ट्यूबरक्लोसिस के लिए जब एंटीबायोटिक्स दी जा रही हैं तो काम ही नहीं कर रही हैं, राइट, ये भी पंगा हो गया है।
Epidemics among animals have major economic effects. उसके साथ साथ एनिमल्स में भी हो जा रहा है, जैसे bird flu होता है, काफ़ी सारे बर्ड्स को मारा जाता है, लोग चिकन खाना बंद कर देते हैं, राइट। कितना नुकसान होता है लोगों का चिकन ना खाने से, राइट। तो ये भी है, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट पता नहीं क्या क्या है ना, सब सप्लाई चेन बिगड़ जाती है दोस्तों, है ना। उसमें मैं ज़्यादा जा नहीं रहा, आप समझ ही सकते हो। और उसके साथ साथ ये भी होता है कि जैसे गाय में कोई डिजीज़ फैल गई, दूध नहीं निकालेंगे तो ये परेशानी है। किसान की गाय मर जाती है उसका तो वो तो पुअर बन गया दोस्तों, राइट। जब वो पुअर बन गया तो वो क्या करेगा ये हम समझ ही चुके हैं, राइट, हमने पिछले लेक्चर्स में देखा है। Since the late 1990s, Britain has lost billions of dollars of income during an outbreak of the mad cow disease. ठीक है, मैड काउ डिजीज हो गई थी, बिलियंस ऑफ डॉलर्स का लॉस हो गया। Bird flu shut down supplies of poultry exports from several Asian countries. बर्बाद हो गए लोग, सुसाइड करने लग गए साउथ एशिया में जब ये bird flu फैला। Such epidemics demonstrate the growing interdependence of states, making their border less meaningful than in the past and emphasize the need for international cooperation. Border तो सिर्फ एक लाइन है दोस्तों, वहाँ से कुछ रुकता थोड़ी ना है, राइट। आपने लाइन खींच दी, इसका मतलब ये थोड़ी ना कि डिजीज रुक जाएँगी, हवा रुक जाएगी, राइट। तो इससे कोऑपरेशन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। सॉल्यूशन यहाँ कोऑपरेशन नहीं आता है सिर्फ, राइट। ट्रीट करो, राइट। कोई अगर डिजीज़ आती है तो ये डब्ल्यू एच ओ में बताओ, राइट। डब्ल्यू एच ओ उसके लिए आ, कुछ सेटअप करेगा, कमेटी वगैरह जो मिलके कुछ वैक्सीन बनाएँगे या कुछ ड्रग बनाएँगे, राइट। तो ये चीज़ें हैं। उसके बाद साथ साथ कंपनीज़ को रिसर्च करने के लिए मोटिवेट करना चाहिए बड़ी बड़ी कंपनीज़ को कि आप ही रिसर्च करिए, इसमें सॉल्यूशन लाइए। जैसे अफ्रीका में कोई डिजीज़ आई है तो अफ्रीका में ज़्यादा कंपनीज होती नहीं है, तो इसका सॉल्यूशन जो है मे बी अमेरिका को सोचना पड़ेगा, अमेरिका की कंपनीज को सोचना पड़ेगा कि कैसे हम सॉल्व करें इसको, क्योंकि अगर अमेरिका ने सॉल्व नहीं करा तो ये डिजीज़ बहुत बड़ी बन के अमेरिका पहुँच जाएगी एक दिन, राइट। आई होप चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी। तो इंटरनेशनल कोऑपरेशन ज़रूरी है, ये एक समझाने वाली बात है। Expansion of the concept of security does not mean that we can include any kind of disease or distress in the ambit of security. अब आप बोलोगे क्या दुनिया भर की सारी डिजीजेस सिक्योरिटी में डाल दूँ, कैसे समझूं, खांसी जुकाम को भी डाल दूँ क्या, बड़ी परेशानी हो रही है <laughs> ना, तो उसको वो नहीं आता, ठीक है। If we do that the concept of security stands to lose its coherence. ऐसा तो कुछ रहेगा नहीं, सिक्योरिटी की इंपॉर्टेंस ही खत्म हो जाएगी। सब बोलेंगे हम तो इनसिक्योर हैं, ये क्या मतलब हुआ, है ना, राइट। तो समझते हैं इसको। Everything could become a security issue, तो ये एक इशू रहेगा। तो सिक्योरिटी का इशू क्या होता है, सिक्योरिटी का मतलब क्या है, जो हमने शुरू में लेक्चर में पढ़ा था, यहाँ फिर से पढ़ेंगे उस चीज़ को कि सिक्योरिटी कंसर्न क्या है। To qualify as a security problem therefore an issue must share a minimum common criteria, say of threatening the very existence of referent through the precise nature of this threat may be different. तो दोस्तों ये समझिए आप, जैसे कोविड है, वो एक टाइम में ऐसा लग रहा था काफ़ी लोगों को कि इंसान ख़त्म हो जाएंगे, आधे लोग तो मर ही जाएंगे दुनिया में। मरे काफ़ी, इतने नहीं मरे लेकिन। तो ये एक सिक्योरिटी इशू है दोस्तों, जो आपकी पूरी एग्जिस्टेंस को अफेक्ट करे या आपकी लिवलीहुड को इफेक्ट करे, जैसे bird flu, राइट, आपकी लिवलीहुड, आपके लिए जीना मुश्किल हो जा रहा है, राइट। एक एग्जांपल ले लेते हैं। For example the Maldives may feel threatened by global warming because a big part of its territory may be submerged with the rise, rising sea level. तो जैसे सी का लेवल राइज हो रहा है ग्लोबल वार्मिंग से, मालदीव्स तो खत्म हो जाएगा, राइट। तो उसकी तो पूरी एग्जिस्टेंस दाव पे लगी है। तो global warming is a security threat for Maldives. Maybe it is not a security threat for America, but for Maldives it is. But अगर आप इनडायरेक्टली देखें तो अमेरिका के लिए भी, क्योंकि लोग माइग्रेट करेंगे, माइग्रेट करेंगे डिफरेंट कंट्रीज में जाएंगे, इश्यूज होंगे, राइट। उसके बाद ये ऐसा भी हो सकता है फ्यूचर में कि अमेरिका के भी कुछ रीजन सबमर्ज हो जाए, राइट, तो अमेरिका को भी इन्वॉल्व रहना पड़ेगा। Whereas for countries in southern Africa, HIV/AIDS poses a serious threat. अब देखते हैं कितना बड़ा सीरियस थ्रेट है ये अफ्रीका में। देखो, एक में से छः लोगों को डिजीज है, ठीक है, फिर से मैं बोल रहा हूँ, HIV/AIDS poses a serious threat as 1 in 6 adults has the disease in Africa. Southern Africa की बात कर रहे हैं हम, सदर्न अफ्रीका। बोत्सवाना नाम का एक देश है जिसमें एक में से तीन में से एक बंदे को एड्स है, ठीक है, और वहाँ पे मेडिसिन की भी कमी है, राइट। और लोगों में डीमोटिवेशन हो जाता है दोस्तों, वो बोलते हैं हम सबको एड्स फैलाएंगे, राइट, मैं मारूंगा सबको मारूंगा, ये भी बातें फैल जा होती हैं। In 1994, the Tutsi tribe in Rwanda faced a threat to its existence and as nearly 5 lakh of its people were killed by rival Hutu tribe in a matter of weeks. तो ये, ये हो रहा है चलो दोस्तों, पूरी ट्राइब की ट्राइब वाइप आउट हो जा रही है। क्यों? क्योंकि दूसरी ट्राइब उसको अटैक कर रही है। This shows that non-traditional conceptions of security like traditional conception of security vary according to local context. इसका मतलब यह है कि कंटेक्स्ट अलग हो जाता है अलग-अलग जगहों में। मे बी आपके लिए वो सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है, मे बी ये जो हुतू ट्राइब है हमारे लिए तो कुछ मैटर ही नहीं करती, लेकिन तुत्सी ट्राइब तो खत्म हो जाएगी, राइट। तो तुत्सी ट्राइब, ट्राइब को तो हमें बचाना पड़ेगा। अगर कुछ भी ना हो, कोई भी रीज़न ना हो, तो ह्यूमन, ह्यूमैनिटी के लिए, राइट, ह्यूमैनिटी के लिए ब-, बचाना होगा हमें। अ, इंसानी तो है वो, राइट, बीवी बच्चे, अ, मर्द वगैरह जो भी हैं, बुढ़े, सबको मारे जा रहे हैं, क्या तरीका है। उसके बाद तो हुतू ट्राइब पहले इनको मारेगी, फिर बाकियों को मारेगी, राइट। ये तो इसमें और उसमें फ़र्क क्या हो गया जो हिटलर ने करा, राइट। तो, तो ये प्रॉब्लम्स है नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी की, और सॉल्यूशन है कोऑपरेशन, जो हम नेक्स्ट लेक्चर में अच्छे से पढ़ेंगे। Thank you.